नमस्कार, जयतु Bharat GST and other laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
clasification ऑफ goods के लिए section नोट्स और Chapter नोट्स का क्या महत्व है उसके बारे में आज चर्चा करेंगे और goods को कैसे प्रॉपर क्लासिफाई किया जाता है वह भी आज देखेंगे। Customs Tariff Act 1975 को 20 सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। section 4 चैप्टर 16 से लेकर 24 को कवर करता है। इस section 4 की जो नोट है उसमें दर्शाया गया है कि पैलेट का क्या अर्थ होता है। तो पूरे section 4 के जितने भी चैप्टर हैं उसमें जहां पर भी पैलेट्स वर्ड यूज हुआ है तो उसको हमें इसी संदर्भ में लेना है, इसी अर्थ में लेना है जो अर्थ section नोट के अंदर दर्शाया गया है। इसी प्रकार Chapter नोट जो होती है वह उस चैप्टर के लिए लागू पड़ती है। जैसे chapter 19 preparations of cereals, flour, starch और मिल्क, पेस्ट्री कुक्स प्रोडक्ट्स को कवर करता है। इसकी नोट 1 दर्शाती है कि कौन सी प्रोडक्ट इस चैप्टर के अंदर नहीं आएगी। इसमें नोट 1 का पार्ट बी बताता है कि बिस्किट्स और other articles made from flour और from starch specially prepared for use in animal feeding, heading 2309, वो इस चैप्टर में नहीं आएंगे। अर्थात यदि कोई प्रोडक्ट बिस्किट है जो हमें प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि इस चैप्टर में आ जाएगा, लेकिन वह बिस्किट एनिमल फीडिंग के लिए है तो वह इस चैप्टर के अंदर नहीं आएगा। ऐसे ही Chapter नोट 3 है जिसमें दर्शाया गया है कि heading 1904 does not cover preparations containing more than 6% by weight of cocoa. तो यदि कोई प्रोडक्ट चैप्टर 1906, 1904 के अंदर आ रही है लेकिन उसके अंदर उस प्रोडक्ट में कोको का वेट 6% से ज़्यादा है तो वह प्रोडक्ट चैप्टर 1904 में नहीं आएगी। ये Chapter नोट ये भी बताती है कि कोको का वेट हमें किस प्रकार से कैलकुलेट करना है। चैप्टर हेडिंग 1905 के बारे में डिस्कस करेंगे। Chapter heading 1905 bread, pastry, cakes, biscuits and other bakers wares, whether or not containing cocoa, इन सब प्रोडक्ट को कवर करता है। अब इनका सब हेडिंग और टैरिफ आइटम में आगे क्लासिफाई किया गया है।
ये जो आप एंट्रीज देख रहे हैं इसमें ये single dash कहीं पर लिखा है, कहीं पर double dash है, कहीं पर triple dash है और कहीं पर चार dash है। तो इनका भी कुछ अर्थ है। दूसरी बात, इसमें यहाँ पर भी अधर लिखा है, यहाँ पर भी अधर है, ये भी अधर है और ये भी अधर है, तो इनका भी कुछ अर्थ है। तो ये क्या अर्थ है? तो जो चार dash है उस एंट्री को उसके जस्ट पहले जहां पर भी तीन dash या दो dash है उसी के संदर्भ में समझना है। जहां पर तीन dash वाली एंट्री है वो उसके जस्ट पहले वाली टू dash की एंट्री का ही सब clasification है, और जो टू dash वाली एंट्री है वो उससे जस्ट पहले वाली single dash की एंट्री का सब clasification है। ये एंट्री तो टैरिफ आइटम एट डिजिट पर है, यानी अपने आप में single एंट्री है। इसी प्रकार ये भी single एंट्री है, ginger bread and the like. अब ये जो sweet biscuit, waffles and wafers है, इनका clasification और सब clasification हो रहा है। तो स्वीट बिस्किट ये यहाँ पर टू डिजिट पर है, इसी प्रकार से वेफल्स एंड वेफर्स ये भी टू डिजिट पर है। अब वेफल्स एंड वेफर्स का फिर और सब clasification है, ये थ्री डिजिट में कम्युनियन वेफर्स, उसका फिर सब clasification ये tariff item coated with chocolate और कंटेनिंग चॉकलेट। यह जो आइटम है यह केवल इसी संदर्भ में हमको पढ़ना है कि वेफल्स एंड वेफर्स उसमें से कम्युनियन वेफर्स वो भी कोटेड विथ चॉकलेट और कंटेनिंग चॉकलेट होगा तो वह टैरिफ आइटम 1905 3211 के अंदर क्लासीफाई होगी। यदि कम्युनियन वेफर्स है लेकिन वह इस एंट्री में नहीं आती है, कोटेड विथ चॉकलेट और कंटेनिंग चॉकलेट नहीं है, तो वह इस अधर में आएगी। कम्युनियन वेफर्स लेकिन जो कोटेड विथ चॉकलेट और कंटेनिंग चॉकलेट नहीं है वह इस others के अंदर आएगी। अब ये जो टू डिजिट का वेफल्स एंड वेफर्स था उसका एक सब clasification तो थ्री डिजिट पे ये हो गया कम्युनियन वेफर्स। उसके अलावा की जो प्रोडक्ट इसमें आती है अर्थात वेफल्स और कम्युनियन वेफर्स के अलावा की वेफर्स वो इस अधर के अंदर आएगी और ये यहां पर उसका clasification होगा। Rusk, toasted bread and similar toasted products वो यहां पर आ गए। अब इस एंट्री जो हेडिंग है 1905 उसमें जो प्रोडक्ट्स आती हो लेकिन यहाँ ऊपर जहां पर भी ये प्रोडक्ट्स दर्शाया है वहां पर क्लासीफाई नहीं होती हो तो वह others में आएगी। उस others के भी सब classification pastries and cakes, biscuits not elsewhere specified, extruded और एक्सपांडेड प्रोडक्ट्स, सेवरी और सॉल्टेड, पापड़ और इन चार के अलावा भी जो बच गया वो फिर इस others में आएगा। इस प्रकार से ये Clasification proper up to eight digit हमको करना चाहिए, जिससे एक बार प्रॉपरली क्लासीफाई हो गई goods तो आगे समस्या न रहे।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।